शपनो का चाहलоде है उसके लिए एक द careful किस्वा आजाद की एक बार में बात है शजुन पेड़ह की तू क्या भात करेंगरं। इसलिश्के राझे कि तू च्च्च रखे लिए पेले कुछह के शक्राइब कि यार मैं मैं बहुत वलक्ड़र क्वरे जान तो मैं कि मेरी इच्छा है कि मेरी नहीं बहुत सौरिफ बहुत मजबूत है मैं एक संधूप बनना चाहिए जिसमें दुन्या के सब्से कीमती थीरे जवारा मूती रत्म वो सब रखे जाएं और उसकी सुरक्षा दो और दिन्या का सब से धुन्मान रखती कहला हूं तीसना प्रेट दोनों की बाते सुर्णा था और वो कहता है कि मेरे पास इसी कोई प्वाईटी नहीं है जो आपके पास है मैं बहुत ही भारी हूं बहुत ही सूखा से सभाव का मूं बहुत ही कड़ा हूं मैं चाहता हूं कि मैं किसी मंदिर का पिलर रहूं ताकि उसकी चथ को जब तक जिंळा रूं तब तक समblindसाल में हु legitim हो तो घरु के काम आना चाहता हूं मैं किसी ज युद नहीं चाहता, वो इरद्ध नहीं चाहता, इस प्रकार की बातें होते होते, एक समय ऐसा आया कि लकटभाड़ हारे आएं और सभी पिरों को काट देगां। अब यहां से होते हैं सपने शुरू इस पकार से आप शुरी बैठे हैं अपने सपने लेकर कभी ना कभी आपका भी वक्त आएगा एक दिन वक्त आया पहले पेड़ा एक ग्राहत आया और उनके हटा है कि मुझे लकडी चाहिए नाव बगाने के लिए तो हुआ वही कि नाव लकडी को तब्दील कर दिया वह रोने लगा कि क्या किस्मत थी मेरी और क्या कर दिया इसने खेड छोड़ो नाव तो बटाया इच्छा तो पुरी हुआ समय बीता गया वो नार्व यात्रियों को इस किनारे से उस किनारे ले जाती रही फिर आया दक्ट दूसरे पीड़ वही हुआ एक लेक्टी ने कहा कि मुझे लकडी चाहिए तो उसने कहा पसंद कर लो वो लकडी की संदूक हुआ गया उसको ले गया रोग करके थीक है जो भी है ठीक है तीसरा फेर इकजार करता है अपने समय का इसी दीचे तुफानी राग में एक गर्वधी महिला उस गहाँ से बज़र रही थी प्रसाओं पीडा के कारों उसके साथी ने उसको कहा कि हम यातरा हैं क्या करें तो उस प्रसाओं से खीडिक महिला को उसने गाय की खान खुली देखी और वहां पे दे गया एक बच्चे को उसने जन्म दिया और जन्म के बाद उस माता की मत्ती बोगी परतु उस पिदा ने उस गंचे को निकाला उस लपड़ी के बकसे में जिसमें पुरादा भरादा उस बच्चा बड़ा होता है धीरे धीरे अच्छी बादे करता है फिस राजी में वह रहता था उस राजी के गवर्नर को वह बलाक बिल्कुल पसंद नी आठा एक दड़ नोन बच्चा नाँ में इस किनारे से इस किनारे यात्रा कर रहा था समुद्र के पास आती भी मत्यों में लहरे बहुत उठती हैं तूफान आया सादर का तूफान दरिया को हिला रहा था सब यादरी नाओं में काफ रहे थे वो एक छोड़ा सा बच्चा लेटा हुआ नाओं के किनोर को पकड़ के खड़ा दोता है और रिश्वर से प्रात्ना करता है कि हे परमात्मा प्लीज स्तूफान को शांत कर दो मुझे नीद आ रहे हैं ये ओरर सुंदर रिश्वर उसके सच्छी दिर की प्रात्ना से स्तूफान को शांत कर दोता है सब लोग सूशते हैं वाद चमदकार होगे हैं गवर्णर हुक्म देता है कि इस जवान होते बच्चे की जबान पाटती जाए, इसको फोड़्े मारे जाए, इसको सरे बाजार धुमाया जाए, राज्ची के खिलाफ होना बताया जाए कि क्या होता है, उसा सदा दे जाती है। कहा जाता है कि सबसे फारी लकडी इसके कंधे पे रखी जाए इसको सरे बाजार धुमाया है होता होई है सबसे फारी लकडी का समय आ गया है थार्मिक लकडी रो रही है कि मुझे कहा इस पीडा रायर इंसान के पीड पर लाग दिया है मैं नहीं चाहता कि मेरे साथ ऐसा हा उसको कोडे बारे जाते हैं सरे बाजार उस लकडी के कट्थर को वो खसीरता हुआ जैसे ते से चलता हुआ वो आगे बढ़ता है और होता ये है कि उस लकडी के कट्थर को भी चुराए कि खड़ा करके उस पे सूली चाहर दिया जाता है उस पेप्टी तीनों के सपने थे तीनों के सपने तुरे हुए पर उसका अर्थ अलग था और कोई नहीं जिसस क्राइस है इसे हम इसा मसीर के नाम से जारते हैं जो वेक्टी सोचता था कि मेरे पास हीरे जवाराथ हो उसके पास एक पक्चा था जो बहुत हीरती था इरे जवारा तो सपने देखो जो वस्ता था कि मेरे पास एक राजा हो वो राजा से जाना प्थरी इंसा उसके पास था और जो सोचता था कि में धरभ के आम आंगा उसके ओपर साब्शाप इश्वर थे एक दूप थे तो इसी प्रकार से आप सभी सपने देखिये आपके सपने पूरे होंगे एक दिन जरूर होंगे उसका रूप अलब होगा हाउ अचोष हाउ अचोष हाउ अचोष हाउ अचोष